नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम राजस्थान के प्रमुख अनुसंधान केंद्र देखेंगे। जो भी विद्यार्थी चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो हमारा पाँच से दस मिनट का होने वाला है, तो वीडियो को आप पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड कहाँ स्थापित किया गया है? केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड जोधपुर में स्थापित किया गया है और इसकी स्थापना 1987 में की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, भेड़ अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो अगर आपसे पूछी जाए भेड़ अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ स्थित है, तो ये भी आपकी जोधपुर में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य स्तरीय भैंस प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर आपसे भैंस प्रजनन केंद्र पूछा गया है, तो भैंस प्रजनन केंद्र आपका वल्लभनगर उदयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1985 में की गई थी। यहाँ पर अगर आप सन ध्यान नहीं रखते हैं तो भी आपका चलेगा, जहाँ पर आपको सन ध्यान रखना है वो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र आपका बीकानेर में स्थित है और इसकी स्थापना 1984 में की गई थी। तो यहाँ पर आपको सन भी ध्यान रखना है, 1984 भी एक बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो अगर आपसे पूछा जाए खजूर अनुसंधान केंद्र या फिर आपसे पूछा जाए बेर अनुसंधान केंद्र या फिर बागवानी अनुसंधान केंद्र, ये बागवानी, बेर और खजूर ये तीनों एक ही जगह स्थित है, यानी कि बीकानेर में स्थित है। ठीक है, और खजूर अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1985 में की गई थी। नेक्स्ट है, अरबी फारसी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? अरबी फारसी शोध संस्थान आपका टोंक में स्थित है और इसकी स्थापना 1978 में की गई है। तो यहाँ पर 1978 आपको ध्यान रखना है और यहाँ पर 1984 आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित है? राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में स्थापित है और इसकी स्थापना 20 अक्टूबर 1993 को की गई थी। तो यहाँ पर डेट भी आपको ध्यान रखनी है, क्या 20 अक्टूबर 1993 को इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित है? तो अगर आपसे पूछा जाए केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र, तो ये आपका अविकानगर टोंक में स्थित है और इसकी स्थापना 1962 में की गई थी। तो यहाँ पर भी 1962 आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आयुर्वेद शोध संस्थान कहाँ स्थित है? आयुर्वेद शोध संस्थान जो है ये आपका जयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1976 में की गई थी। नेक्स्ट है, भेड़ एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो इससे पहले हमने क्या देखा? इससे पहले हमने देखा था भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र। अब यहाँ पर क्या पूछा गया है? यहाँ पर पूछा गया है भेड़ एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है। तो अगर आपसे प्रशिक्षण पूछा जाए तो ये जयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1962 में की गई थी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान आपका बीकानेर में स्थित है और इसकी स्थापना 1986 में की गई थी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मरु बागवानी कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मरु बागवानी, जैसा कि मैंने आपको बताया, खेर आपसे पूछा जाए, खजूर पूछा जाए या बागवानी पूछा जाए, ये तीनों बीकानेर में ही स्थित है और बागवानी की स्थापना 1989 से 1990 में की गई थी।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र बीकानेर में स्थित है। इसकी स्थापना 1986 में की गई थी। नेक्स्ट है, शुष्क वन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? यानी कि यहाँ पर आफरी के बारे में पूछा जा रहा है, तो आफरी जो है ये जोधपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1985 में की गई थी। तो यहाँ पर 1985 भी आपको ध्यान रखना है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, केंद्रीय सूखा क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यहाँ पर आपसे जो पूछा गया है वो काजरी के बारे में पूछा गया है। काजरी की फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जाती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Central arid zone research institute, क्या है? Central arid zone research institute, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसकी स्थापना जोधपुर में की गई थी, जिसे सूर्य नगरी के नाम से जाना जाता है, और 1959 में की गई थी। यानी कि आफरी की स्थापना 1985 में और काजरी की स्थापना 1959 में की गई है और दोनों की स्थापना जोधपुर में ही की गई है। नेक्स्ट है, केंद्रीय पशुधन प्रजनन फार्म कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर केंद्रीय पशुधन प्रजनन फार्म पूछा गया है, यह आपका सूरतगढ़ गंगानगर में स्थित है और इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। नेक्स्ट है, बकरी विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर बकरी विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना पूछी गई है, यह आपकी अजमेर में स्थित है और इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। नेक्स्ट है, राजकीय सूकर फार्म कहाँ स्थित है? राजकीय सूकर फार्म आपका अलवर में स्थित है और इसकी स्थापना 1983 में की गई है। नेक्स्ट है, central institute of plastic engineering and technology कहाँ स्थित है? यह आपका जयपुर में स्थित है, इसकी स्थापना 1968 में की गई थी। नेक्स्ट है, केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? यह भी आपका इंपॉर्टेंट है, यह टोंक में स्थित है और इसकी स्थापना 1951 में की गई थी। तो यहाँ पर 1951 भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण क्षेत्रीय केंद्र कहाँ स्थित है? यह आपका उदयपुर में हो जाएगा और 1975 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, राजकीय मसाला बीज अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मसाला बीज अनुसंधान संस्थान तबीजी अजमेर में स्थित है और इसकी स्थापना सन 2000 में की गई थी। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, सुदूर संवेदन केंद्र कहाँ स्थित है? सुदूर संवेदन केंद्र जोधपुर में स्थित है, इसकी स्थापना 1996 में की गई थी। नेक्स्ट है, सौर वेधशाला कहाँ स्थित है? सौर वेधशाला आपकी फतेह सागर झील उदयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1976 में की गई थी। ये नेक्स्ट एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि विपणन कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय कृषि विपणन बोर्ड या राष्ट्रीय कृषि विपणन आपका जयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1988 में की गई है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान आपका पिलानी झुंझुनू में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद कहाँ स्थित है? ये उदयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1978 में की गई है।
नेक्स्ट है एमएसएमई विकास संस्थान कहाँ स्थित है? एमएसएमई विकास संस्थान जयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1958 में की गई है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो उदयपुर में स्थित है, इसकी स्थापना 1958 में की गई है। ठीक है, नेक्स्ट है सिरेमिक विद्युत अनुसंधान एवं विकास केंद्र कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर सिरेमिक विद्युत अनुसंधान एवं विकास केंद्र पूछा गया है, ये बीकानेर में स्थित है और इसकी स्थापना 2007 में की गई है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट राजस्थान राजस्व अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? राजस्थान राजस्व अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान अजमेर में स्थित है और इसकी स्थापना 1995 में की गई थी। नेक्स्ट आपका हो जाएगा माणिक्य लाल वर्मा आदिम जाति शोध एवं सर्वेक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? माणिक्य लाल वर्मा आदिम जाति शोध एवं सर्वेक्षण संस्थान उदयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1964 में की गई है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट काफ़ी सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं और एक वीडियो अनुसंधान केंद्र का मैंने आपके लिए पहले अपलोड किया था, वहाँ पर भी कुछ अनुसंधान केंद्र मैंने आपको बताए थे, जैसे कि चावल अनुसंधान केंद्र, मक्का अनुसंधान केंद्र, ये आपका बांसवाड़ा में हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा कुछ और अनुसंधान केंद्र थे, जैसे कि बाजरा अनुसंधान केंद्र आपका बाड़मेर में हो जाएगा। कौन सा बाजरा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर हो जाएगा? आपका बाड़मेर में हो जाएगा। तो ये कुछ अनुसंधान केंद्र मैंने उसमें डिस्कस किए थे, तो वो वीडियो भी आप देख लेना, वो भी पाँच से सात मिनट का वीडियो है। ठीक है, आई होप आपको वीडियो में मजा आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.